नमस्कार, स्वागत है आपका स्वास्थ्य चेतना में। मैं हूं nandini laxakar और मेरे साथ हैं भारत सरकार आयुष मंत्रालय के board member doctor Ravindra Porwal. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी।
तो दर्शकों, जैसा कि हर बार आपके इस पसंदीदा कार्यक्रम स्वास्थ्य चेतना में हम जिक्र करते हैं बीमारियों से संबंधित, समस्याओं से संबंधित जो भी बातें होती हैं एक दूसरे से साझा करते हैं। ये वो जगह है, ये वो प्लेटफॉर्म है जिस पर आप सीधे हमसे कॉल करके अपनी परेशानी को साझा करके तुरंत निदान हासिल कर सकते हैं, इंतजार नहीं करना होगा। लेकिन डॉक्टर साहब, जो उद्देश्य रहता है हमारे कार्यक्रम का कि कैसे घरेलू नुस्खों के साथ में लोगों को बताया जा सके कि डॉक्टर के पास जाना ना पड़े, बीमारियों से दूर रह सकें, एक स्वस्थ अच्छा जीवन जी सकें, इसी के चलते मैं चाहूँगी कि आज हम किसी एक विषय पर बात ना करके बल्कि कुछ ऐसी बातों पर चर्चा करें कि कैसे घर में रहकर ही हम अपने आप को स्वस्थ रख सकें। क्योंकि आमतौर पर होता ये है कि जब भी कोई परेशानी होती है तो वो शुरुआत में बड़ी मामूली सी लगती है, हम उसे अवॉइड करते हैं, हम डॉक्टर के पास जाना नहीं चाहते हैं और इलाज भी नहीं करते हैं क्योंकि उसे हल्का समझते हैं।
जी।
लेकिन धीरे धीरे ये परेशानी बढ़ती जाती है। तो क्या संभव है कि कोई घरेलू नुस्खा ऐसा हो जिसका शुरू में ही हम रोक सकें, घर में ही उसका समाधान किया जा सके?
बिल्कुल ठीक बात है, बहुत अच्छी बात है। आप समस्याएं पूछिए और कोशिश हमारी ये होगी कि घरेलू और सहज उपाय, घरेलू में भी ऐसा नहीं कि जिसको तैयार करने में महीनों लग जाएं, तब तक वो छोटी सी समस्या एक बड़ी बीमारी के रूप में कन्वर्ट हो गई और फिर वो घरेलू नुस्खा कारगर नहीं बचा, क्योंकि घरेलू नुस्खे तो प्रारंभिक स्थिति में ही बीमारी को पूरी तरह जड़ से ठीक करने में मदद करते हैं।
हम्म हम्म जी हम्म, तुरंत तुरंत समाधान मिल जाए। हाँ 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 जी। तो आज हम बात करेंगे घरेलू नुस्खों को लेकर, लेकिन एक अहम बात जैसे कि डॉक्टर साहब ने कही है कि घरेलू नुस्खे तभी कारगर होते हैं जब परेशानी की शुरुआत में ही उसका इस्तेमाल कर लिया जाए। तो मैं जानना चाहूँगी कि जो सबसे पहले शुरुआत करेंगे बच्चों को लेकर के, तो जो बच्चे हैं उन्हें चुटर पुटर खाना बहुत पसंद होता है और ऐसे में उनको होती है पेट की समस्या, ऐसे में हो जाती है दांतों की भी समस्या, मीठा बहुत खाते हैं। तो मैं चाहूँगी शुरुआत से ही कुछ ऐसा रूटीन आप बताना चाहें बच्चों के लिए, अगर बच्चा चॉकलेट बहुत खाता है और दांत में परेशानी होना मालूम दी कि कुछ दिक्कत हो रही है, हल्का हल्का कीड़ा लग रहा है या कुछ भी है, तो आप क्या बताएंगे इसमें?
देखिए, आज के युग में बच्चे चॉकलेट टॉफियाँ, जंक फ़ूड, फास्ट फ़ूड बहुत खाते हैं, जिनमें कार्बोहाइड्रेट, विशेषकर सफ़ेद चीनी की मात्रा बहुत होती है।
हम्म। जी।
सफ़ेद चीनी शरीर के अंदर एक विष का काम करती है और इसको पचाने के लिए हमारे शरीर को कैल्शियम की ज़रूरत पड़ती है और इसमें कैल्शियम होता नहीं है इन खाद्य पदार्थों में, तो ये हड्डियों से आता है।
हम्म हम्म। जी।
आप छोटे बच्चे जो विशेषकर चॉकलेट बहुत खाते हैं, टॉफियाँ खाते हैं, उनके दांत देखिए बिल्कुल इनेमिल डिजोल्व मिलेगा, दांत की चमक खत्म हो जाती है।
धब्बेदार सा लगती है।
हाँ।
रोकना चाहूँगी आपको, एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, जानते हैं उनसे उनका सवाल। स्वागत है आपका स्वास्थ्य चेतना में, अपना नाम बताएँ और सवाल करें। हेलो।
राकेश कुमार मिश्रा।
जी राकेश जी, सवाल कीजिए।
जी। जी जी जी। सर ऐसा है ना कि अगर मान लो जिसे अमूमन जैसे कुछ खाया जाता है, खाने से पेट कंटिन्यू साफ नहीं होता है, तो उसके लिए क्या किया जाए? जो घरेलू नुस्खे में ऐसा डॉक्टर साहब कुछ बताएँ जिससे कि
देखिए, अगर पेट साफ नहीं होता है, विशेषकर 40 वर्ष की आयु के बाद के लोगों का, तो ऐसे लोग जिनकी उम्र 40 वर्ष से कम है, 25 साल, 20 साल, 18 साल, 15 साल बच्चे हैं, इनको केवल कैस्टर ऑयल एक चम्मच से दो चम्मच, मतलब 10 एम एल से 15 एम एल, 18 एम एल तक दे सकते हैं उनकी शारीरिक बलाबल के अनुसार।
जी।
रात्रि में सोते समय एक गिलास गुनगुने पानी के साथ कैस्टर ऑयल पीने से पेट साफ होने लगता है, स्पेशली उन लोगों का जिनको स्ट्रेस के कारण कॉन्स्टिपेशन रहता है। नंदिनी जी, बहुत से ऐसे लोग हैं जिनका कानपुर में रोज पेट साफ नहीं होता, सवेरे से परेशान रहते हैं, और जब ये अपनी ससुराल जाते हैं, दिल्ली चले गए, नैनीताल चले गए, कहीं घूमने चले गए, तो पेट भी साफ हो रहा है, कोई कोई दिक्कत नहीं, मतलब नहीं, घूम को नहीं, उनका तनाव उस समय कम हो जाता है।
जी। जी। मतलब घूम करके उनको लगता है कि फायदा मिला। हाँ। हम्म।
बेसिकली ये प्रॉब्लम पेट की नहीं है, ये तनाव से रिलेटेड प्रॉब्लम है। तो कैस्टर ऑयल लेने से, अंडी का तेल लेने से आंतों को चिकनाहट मिलती है और ये कोई दवा भी नहीं है, घरेलू उपाय है।
जी।
लेकिन जिनकी उम्र 40 साल से ज़्यादा है वो लोग देखिए, उनकी आंतों में मल रुक जाता है, आंतों की गति शिथिल हो जाती है, आंतों में सूजन आने लगती है, आंतें मल को नीचे की तरफ पूरी ताकत के साथ फेंक नहीं पाती हैं। ऐसी स्थिति में आप एक ग्राम, आप 100 ग्राम छोटी हरण का पाउडर बना लीजिए और इसमें 50 ग्राम खाने वाला सोडा मिला लीजिए और इन दोनों को मिला के रख लीजिए। रात्र में एक चम्मच दो गिलास गर्म पानी के साथ सोते समय खाएं, आपको कब्ज, गैस, पेट का भारीपन, इन सब चीज़ों में आराम मिलेगा और फैटी लीवर अगर है तो ठीक हो जाएगा।
तो आपको तो बता दिया आपकी परेशानी का उपाय। अगले कॉलर भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, जानते हैं उनसे उनका सवाल। स्वागत है आपका स्वास्थ्य चेतना में, अपना नाम बताएं और सवाल करें।
हेलो सर नमस्ते। मेरा नाम शिखा भाटिया है। मैंने आपसे एक बार सवाल पूछा था कि मेरे हस्बैंड का हस्बैंड की पित्त की थैली में पथरी है।
जी।
शिखा जी, पित्त की थैली में
तो आपने मेरे से बोला था कि कितने एम एम है।
मैंने क्या बोला था?
तो सर मैंने पूछा था उनके सात एम एम है।
जी देखिए, पित्त की थैली में गॉल ब्लैडर में सात एम एम का स्टोन होने के बाद ये सर्जिकल मामला है। मैं आपको सलाह दूंगा कि आप सर्जरी की तरफ ध्यान दें, क्योंकि ये किसी दवा से निकलने वाला नहीं है और इसमें कोई दवा, बहुत से लोग, बहुत से फिजिशियन दावा करते हैं कि हम ठीक कर देंगे, लेकिन बहुत बार ऐसा देखने में आता है ठीक करते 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 ये सात एम एम का बीस एम एम का हो गया और बड़ी परेशानी और बड़ी दिक्कतें इसने पैदा कर दी।
जी।
इसलिए बहुत धैर्यपूर्वक और बहुत विवेक और बुद्धि के साथ आप उचित डिसीजन लीजिए। मेरी सलाह में तो ये सर्जिकल मामला है, सर्जरी इसका निदान है
और ज़्यादा आसान रहेगा अगर ये सही समय पे ये डिसीजन ले लें तो।
बिल्कुल सही बात है।
चलिए, आपको बताया आपकी इस परेशानी का जो एडवाइस आपको चाहिए थी आपको मिल गई है। लेकिन मेरा सवाल ये था कि बच्चे जिनको घरेलू नुस्खों की बात हो रही है, कैसे परेशानी बढ़ने ना पाए, उसको सही समय पर कैसे घरेलू नुस्खों के द्वारा रोका जाए। तो आप बता रहे थे कि दांतों के लिए, और आपने पहले भी बताया कि दांतों में अगर हमें कमी दिखती है, इसका मतलब परेशानी सिर्फ दांतों में नहीं है बल्कि बोन रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है ये।
हाँ, यही है सही बात ही ये है।
जी
माँ को अपने बच्चों के दांत को, विशेषकर दस वर्ष से नीचे की उम्र का आयु का बच्चा है तो दांतों पर निरंतर निगाह रखनी चाहिए। हर पंद्रह बीस दिन में दांतों को अच्छी तरह देख लेना चाहिए। अगर इनेमल डिजॉल्व हो रहा है तो बच्चों को चीनी, मीठा, टॉफियाँ, चॉकलेट, बहुत से बच्चे हैं एक गिलास दूध पीते हैं, तीन तीन चम्मच चीनी मिलाते हैं, उन्हें खूब मीठा, बहुत मीठा भी मिलाएंगे, चीनी भी मिलाएंगे,
जी। बच्चा दूध पी ले, हर फरमाइश पूरी कर दी जाती है उसके लिए।
पूरी कर देते हैं।
जी
और इसके अलावा जंक फूड, चिप्स, कुरकुरे, फास्ट फ़ूड, ये सब चीज़ें पचाने के लिए इनमें बड़ी मात्रा में कार्बोहाइड्रेट होता है और इन्हें पचाने के लिए हमारे शरीर के अंदर के अंगों में जो कैल्शियम है, विशेषकर कोमल अंगों में, वहाँ से आता है। और यही कारण है सबसे पहले दांत में दिखाई देता है, दांत डिजॉल्व होने लगते हैं, बच्चे माँ कहने लगती है, पड़ोसी कहने लगते हैं, बच्चा मीठा बहुत खाता है, कीड़े लग रहे, दांत खराब हो रहे। मैं सलाह दूँगा, अगर ऐसी स्थिति है तो पूरी तरह सतर्क हो जाएँ। और नंदिनी जी, इसका अगले प्रश्न आप ज़रूर पूछेंगे कि अगर ऐसा हो गया है तो निदान क्या है।
जी, क्योंकि सिग्नल साइन हमें पता चल गया है, लक्षण देख चुके हैं हम कि परेशानी तो है, अब किया क्या जाए?
इसके लिए बहुत सरल उपाय है कि आप सोयाबीन ले आइए और इसको अंकुरित कर लीजिए।
हम्म।
अंकुरित सोयाबीन के 10-12 दाने और 15-20 किशमिशें इस बच्चे को धीरे से किशमिश के मीठेपन के साथ बच्चा सोयाबीन अंकुरित को भी खा लेगा। अंकुरित सोयाबीन और किशमिश को आप निरंतर देते रहें, लेकिन इसके साथ ही इस बात का भी ध्यान रखें कि जो चीनी की मात्रा बच्चा ले रहा है वो उसकी आवश्यकता से कई गुना ज़्यादा है और उसको कम करते जाना है। कभी बच्चे को बहला के, कभी फुसला के, कभी समझा के। लेकिन यहाँ एक बात और बताने की है, मीठे फल देने में कोई बुराई नहीं है।
हम्म।
अंकुरित सोयाबीन और किशमिश दूध के साथ भी दिया जा सकता है। ऐसे ही खाना खाने के पहले सलाद में जब इच्छा हो, जब आप उसका सेवन बच्चे को करा सकते हैं।
हम्म, तो बच्चों की इस परेशानी को तो हमने समझा और उपाय जानने के दौरान जो अब उसे अप्लाई करेंगे तो ना सिर्फ हड्डियों को पोषण मिलेगा बल्कि मुझे लगता है पूरे स्वास्थ्य के लिए ये अच्छा है।
बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है।
तो आगे बढ़ते हुए बात करते हैं युवाओं के लिए। देखिए, पहले जब हार्ट डिजीज होती थी तो वो सिर्फ एक उम्र के बाद पाई जाती थी, लेकिन कहते हैं कि ये भी एक स्लो प्रोसेस होती है, धीरे धीरे वो उस ओर बढ़ते हैं। और बात यहाँ पर उसी की हो रही है कि कैसे शुरुआत में हम परेशानी को जान लें, पहचान लें और उसका उपाय करें। तो हार्ट डिजीज जो होती हैं उसकी किस तरह से पहचान की जाए, शुरुआत उसको किस तरह से पहचाने की, उसका उस ओर हम बढ़ रहे हैं और उस पर क्या किया जाए?
नंदिनी जी, आपके प्रश्न का जवाब देने से पहले मैं तीन चीज़ों की तरफ अपने दर्शकों का ध्यान दिलाना चाहता हूँ।
हम्म, हम्म।
सबसे पहली चीज, हार्ट डिसीजेज ही नहीं, शरीर की इम्यूनिटी कम होने के तीन बड़े कारण हैं।
जी।
पहली चीज, विलासितापूर्ण जीवन।
हम्म।
विलासतापूर्ण जीवन का मतलब है एसी भी चाहिए, कूलर भी चाहिए, पंखा भी चाहिए, दस कदम पैदल भी चलना ना पड़े, नहाने के लिए गर्म पानी भी चाहिए और कोई फिजिकल एक्सरसाइज नहीं है।
जी।
जिम में जाएंगे, घर का काम नहीं करेंगे, दुकान पे काम नहीं करेंगे और जो सरकारी कर्मचारी हैं वो ऑफिस में भी काम नहीं करेंगे, तनख्वाह पूरी लेंगे, <laughs> काम नहीं करना।
जी। <laughs> वहाँ भी उनको काम नहीं करना है। जी।
तो पहली चीज कि विलासितापूर्ण जीवन। दूसरा, आहार में फाइबर का ना होना, आहार में केमिकल युक्त आहार, विशेषकर फास्ट फूड और जंक फूड।
हम्म।
तीसरा और सबसे बड़ा कारण जो है वो मानसिक तनाव है।
जी।
कार्डियक डिसीजेज के लिए एक बड़ा कारण हमारा स्ट्रेस है।
हम्म।
ये ब्लड प्रेशर को बढ़ाता है, आर्टरीज की, हमारी धमनियों की अकड़न को बढ़ा देता है, जो बाद में एक हृदय रोग का कारण बनती हैं। तो आपने पूछा है इसके लक्षण क्या हैं, शुरुआती लक्षण।
हम्म, शुरुआती। जी।
देखिए, बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि अतिरिक्त मात्रा में पसीना निकल रहा है, कमजोरी फील कर रहे हैं और दस सीढ़ियां चढ़े, दस सीढ़ियां कोई बड़ी चीज नहीं होती है, उम्र है पैंतालीस साल की, दस पंद्रह सीढ़ियां चढ़े और हाँफने लगे और ये सांस सामान्य होने में कुछ मिनट लग गए।
हम्म। जी।
इसके अलावा जब थोड़ा सा फिजिकल लेबर किया, अत्यधिक थकान और अगर ज्यादा मेहनत का काम कर लिया तो सीने में दर्द, ये प्रारंभिक लक्षण हैं जो ये सूचना देते हैं कि हमें कार्डियोलॉजिस्ट से परामर्श लेने की जरूरत है।
हम्म।
भले कोई बीमारी ना निकले, लेकिन जरूर परामर्श लेना चाहिए।
जी।
और मैं फिर से ये निवेदन करूंगा कि जो तीन बातें मैंने पहले बताई कि विलासितापूर्ण, आलस्यपूर्ण जीवन को त्यागें और बाजारू भोजन से बचें। बाजारू भोजन कभी-कभार ठीक है, लेकिन नियमित रूप से इसका सेवन हमारी सेहत के लिए, हमारे पाचन तंत्र के लिए, हमारे जीवन के लिए किसी भी रूप में अच्छा नहीं कहा जा सकता।
हम्म, तो कभी कदार से फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन रोज अगर यही रूटीन बन जाएगा तो मुश्किल आएगी। देखिए, विलासितापूर्ण जीवन पर भी अगर हम अवेयर हो जाए तो कोशिश करेंगे कि भाई थोड़ी मेहनत कर लें, काम कर लें, लेकिन स्ट्रेस इसको मैनेज करना बड़ा मुश्किल हो जाता है।
आज नहीं, देखिए, मैनेज करना कोई मुश्किल बात नहीं है।
जी।
हम भगवान की पूजा करते हैं, हम घर परिवार के साथ हंसते बैठते हैं।
हम्म।
आप देखिए, एक व्यक्ति कहता है बहुत तनाव में है और शाम को बच्चों को लेके हफ्ते में तीन बार चार बार चाट खिला रहे हैं, उनको डिनर करा रहे हैं।
हम्म। जी।
तो ये इस प्रकार का आहार भी एक तनाव का कारण है। और कहने को ये होता है कि हम परिवार के साथ खुशियां मनाने के लिए जा रहे हैं और आउटिंग हो रही है, हम तनाव से बचने के लिए ये रास्ता अपना रहे हैं। रास्ता जरूर तनाव से बचने के लिए आपने उठाया था, लेकिन इस कदम के साथ जो दूसरा स्टेप लिया उसने पहले वाले स्टेप के फायदे तो खत्म ही किए, दूसरी और बीमारियों को आपके आगे परोस दिया। तो इस
हम्म, तो जो तरीका अपनाएं वो समझे कि वाकई फायदेमंद है कि नहीं है।
हाँ, और
यहाँ पे अगले कॉलर भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनसे लेते हैं उनका सवाल। स्वागत है आपका स्वास्थ्य चेतना में, अपना नाम बताएं और सवाल करें। हेलो, हेलो, लगता है इन तक हमारी आवाज़ नहीं पहुंच रही है, लेकिन आगे बढ़ते हुए मैं चाहूँगी, जैसा कि आपने बताया सिम्टम्स, शुरुआत के वजह भी बताई कि क्या वजह बनती है हार्ट डिजीज़ को लेकर के, अब घरेलू नुस्खों की बारी है, जैसा कि हम वादा करते आ रहे हैं अपने दर्शकों से।
देखिए, जिसको भी ऐसा हो और कभी किसी के घर में किसी को हार्ट अटैक हो जाए, हार्ट अटैक हो जाए माने सडन, कोई जैसे बूढ़ा आदमी है या जवान है या प्रौढ़ है, को किसी भी उम्र, अचानक बहुत पसीना आने लगे और सीने में जो दर्द हो, ऐसा व्यक्ति ये पता नहीं कर पाता है।
हम्म, किसी भी उम्र का हो सकता है। जी। हम्म, हम्म। जी।
उससे पूछो यहाँ दर्द है, बताएगा यहाँ भी, पूरे सीने में ऐसे जैसे सिल रख दिया हो, ऐसा दर्द होता है।
हम्म, हम्म। जी, जी।
जो एसिडिटी का दर्द होता है उसका नंदिनी जी मरीज ये बताता है यहाँ जलन हो रही है, बहुत दर्द हो रहा है, ये ऐसे पकड़ लेता।
जी। जी।
लेकिन जो कार्डियक पेन होते हैं वो पूरी छाती में फैले होते हैं और ये आदमी को सांस लेना दूभर कर देता है। आप तुरंत घरेलू उसको अस्पताल तो ले ही जाना है, लेकिन अस्पताल ले जाने में पाँच दस मिनट का वक्त लगता है।
जी। कितना भी जल्दी हम कर लें, कितना भी जल्दी, बिल्कुल।
आपको गाड़ी, हाँ, तो ऐसे समय जितनी जल्दी हो आप अपने गीजर से गर्म पानी निकालिए, गुनगुने पानी में उसके पैरों को डाल दीजिए, दोनों पैर गुनगुने पानी में डाल दें, माथे पर ठंडे पानी की, साधारण पानी की तौलिया रख दें बालों के ऊपर। हमेशा याद रखिए, जब जीवन के साथ खतरा होता है तो माथा गरम और पैर ठंडे हो जाते, हाथ पैर ठंडे होने लगते हैं।
जी।
बहुत से लोग गांव में तो हाथ पैर रगड़ने लगते हैं कि जान आ जाए, हाथ पैर ठंडे हो गए।
हम्म, हम्म। जी, ये किया जाता है, बिल्कुल।
इसलिए दोनों पैरों को गुनगुने पानी में डालने के बाद आप जितनी जल्दी हो उस मरीज को अस्पताल ले जाएं, अस्पताल में उनका उचित उपचार कराएं।
हम्म, तो जितनी जल्दी हो सके अस्पताल ले जाएं, उचित उपचार करें, लेकिन जो घरेलू उस वक्त के लिए बताया, बात हो रही है घरेलू नुस्खों पर, उस पर भी गौर करें, उसको ज़रूर अप्लाई करें। और भी बातें हैं, यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
चंक्स इसमें है 52% धाकड़ प्रोटीन जो 15 कटोरी दाल या 16 अंडों या 17 दूध के ग्लास के बराबर है। न्यूट्रेला, हेल्दी रहना सिंपल है।
मेहमान नवाजी का शाही अंदाज, Khidmat restaurant, covered and open air का खुशनुमा माहौल, फुली एयर कंडीशन, बेहतरीन service, Indian, Mughlai, Chinese and continental food prepared by well trained chef, आपकी खिदमत के लिए हमेशा तैयार। Khidmat restaurant, grand Geet hotel, the mall, Kanpur.
नमस्कार, मैं आचार्य पंडित पवन तिवारी ज्योतिष चक्र के माध्यम से आपको बताएंगे रोजाना आपके राशियों का हाल कैसा रहेगा आज का दिन आपका और क्या है आज का नक्षत्र। सुबह साढ़े आठ बजे ज्योतिष चक्र में jmd news पर।
वो कुछ भी करें,
आपकी परेशानी का होगा हल।
बड़ा से बड़ा अपराध करें
हम उठाएंगे आपकी आवाज।
और उन्हें सजा न दी जाए।
ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। आप देख रहे हैं स्वास्थ्य चेतना और बात हो रही है आज पूरी तरह से घरेलू नुस्खों पर। डॉक्टर साहब, हमने बात की, हम जान रहे हैं और एक एक कर आप मेरे हर सवाल का जवाब दे रहे हैं। अगला सवाल मैं आपसे करना चाहूँगी, बुजुर्गों को लेकर के ये सवाल है जो उन्हें भूलने की बीमारी हो जाती है, अक्सर वो चीज़ें करते हैं, काम कहीं कुछ रख देते हैं, सामान भूल जाते हैं, किसी से कुछ कहा भूल जाते हैं, किसी से मिले दोबारा मिलते हैं तो चेहरा भूल जाते हैं कि हम पहले भी मिल चुके हैं, नाम भूल जाते हैं। तो क्या लगता है कैसे बुजुर्गों में ये क्या वजह होती है इसकी, इसका घरेलू नुस्खा और शुरुआत अगर हम जान सके इसमें भी कि आप इस ओर बढ़ रहे हैं, ये प्रॉब्लम आपको हो रही है, शुरुआती क्या लक्षण होंगे?
नंदिनी जी, एल्जाइमर्स एक वृद्धावस्था की बीमारी है, लेकिन एल्जाइमर्स की स्टेज एक बड़ी स्टेज होती है जिसमें व्यक्ति अपना नाम तक भूल जाते हैं, अपना एड्रेस भूल जाते हैं, अपना मकान की जगह दूसरे पड़ोसी के घर में घंटी बजा देते और फिर फिर उन्हें उन याद आता है कि वापस ये हमारा घर नहीं।
जी। जी। और ऐसे में बड़ा एम्बैरेसमेंट उनको फील होता है, कॉन्फिडेंस चला जाता है।
हाँ, ये ये एल्जाइमर्स की एक अवस्था है, लेकिन एल्जाइमर्स की बहुत प्रारंभिक अवस्था या जिसको कहें एक साधारण बीमारी कि किसी आपने घर के सीनियर सिटीजन को कहा, माताजी को कहा कि दूध ले आइए, वहां से सब्जी भी ले लेना, माताजी निकले, झोला भूल गए, पर्स भूल गए, झोला ले लिया, पहुंच गए, बोले अरे पर्स तो भूल आए, रुपया लाना।
हाँ। ठीक है। जी। हम्म। हम्म। एक छोटी सी गलती और परेशानी कितनी।
हाँ, ये ये भूलने की समस्या ये कैसी, अच्छा इसका कोई इलाज भी नहीं करवाता, बोले ठीक है दोबारा आके ले गए।
जी। <laughs> जी। हाँ। जी।
लेकिन इनको ये बीमारी नहीं है, ये रुपया देंगे कभी सौ रुपए की जगह एक हजार का नोट नहीं देंगे, देंगे तो पूरे पैसे लेंगे, मतलब दिमाग में कोई गड़बड़ी नहीं है।
<laughs> जी। <laughs> कोई कमी नहीं है वहाँ। जी।
हाँ, जैसे एक और उदाहरण दूं, घर में तैयार होके शॉप के लिए ऑफिस के लिए निकले, नीचे उतर आए, ब्रीफकेस ले लिया, कार की चाबी भूल आए, मोबाइल भूल आए।
हम्म। जी। जी।
ये व्यवहारिक चीजें हैं। फिर गए, मोबाइल लिया, का, कार की चाबी ली,
परेशानी, खामखा की परेशानी। जी।
ऑफिस में पहुंचे तो पता लगा, या दुकान पे पहुंचे तो पता लगा एक पर्चा जरूरी था, वो कल वाले कपड़ों की जेब में था, वो भूल गए, उसको लाना था।
हम्म।
ये युवा अवस्था में लोगों को ये दिक्कतें होती है, पढ़ने वाले बच्चों को भी होता है, पढ़ने वाले पूछ,
हम्म। तो हर यहाँ पे यंगस्टर्स की भी बात आप कर रहे हैं, बुजुर्गों की भी।
हाँ हम सबकी बात कर रहे हैं, सबकी बात।
जी जी। हाँ हाँ, बात भूलने की हो रही है।
आप देखिए बहुत से, हाँ, ब, ब, बच्चे क्या करते हैं कि पढ़ाई किया, एक क्वेश्चन सीट तैयार की कि कल हम टीचर से ये ये बात पूछेंगे, क्वेश्चन सीट टेबल पे रखी है और बच्चा स्टूडेंट इस कॉलेज पहुंच गया या कोचिंग में पहुंच गया।
हाँ। हम्म। छूट गई।
अब वो कह रहा अरे भूल गए, भूल गए।
हम्म।
ये जो छोटी छोटी चीजें हैं, अब देखिए ये इनमें तीनों में फर्क है। जो एक बच्चा भूल गया, एक स्टूडेंट भूल गया, ये lack of concentration है, उसकी एकाग्रता में कमी है कि वो क्वेश्चन शीट बनाई और उसको घर पर ही उसने छोड़ दिया।
हम्म।
ऐसे ही उसने जो पढ़ाई की है, जो उसने आंसर अपने दिमाग में, अपने कंप्यूटर में फीड किए हैं, ब्रेन में फीड किए हैं, लेकिन ये समय पे उसको सही सूचना, सही जवाब नहीं देंगे, याद नहीं आता, जिसको कहते याद नहीं आ रहा है, जीप पे रखा है, याद नहीं।
याद नहीं आता फिर। जी। हाँ, बस कुछ था और याद नहीं आ रहा है।
हाँ, ऐसे लोगों को दो उपाय जरूर करना चाहिए।
जी।
पहली चीज कि घर के आंगन में या खुली जगह में आराम से पलथी लगा के बैठ जाएं, कोई पद्मासन या कोई बड़े आसन की जरूरत नहीं है, और अपने लेफ्ट नोस्ट्रल से लंबा गहरा सांस भरें, भरते ही जाएं, भरते ही जाएं, राइट को बंद कर लें, एक नोस्ट्रल बंद कर लें, लेफ्ट से लेना है तो राइट को बंद किया और सांस लेते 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 चले गए, और जब सांस पूरी भर गई तब इसको बंद करके राइट से छोड़ दिया।
जी। हम्म।
मतलब always inhaling through left nostril और एक्सहेलिंग थ्रू राइट नोस्ट्रल, मतलब बाएं नोस्ट्रल से सांस भरेंगे और दाहिने को निकालेंगे।
जी।
ऐसा 10 से 15 बार करें, मस्तिष्क के ज्ञान तंतुओं को फ्रेश ऑक्सीजन मिलती है, इससे प्रसन्नता आती है, इससे याददाश्त की कमी के जो हमने अभी चर्चा की, जो इस प्रकार की समस्याएं ठीक हो जाती हैं।
जी। ये बहुत ही अच्छा आपने अभ्यास बताया, ये एक्सरसाइज।
हाँ, और इसमें कोई ऐसे लोग सर को ढक के ना सोएं, सर को ढक के, देखिए बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि सवेरे उठ के बताते हैं सर में भारीपन हो गया।
जी। हम्म। जी।
ऐसे लोग ज़्यादातर एसी चला के और कम्बल ओढ़ के सोते हैं और कम्बल सर तक ओढ़ के सो लेते हैं, लेकिन जब वो डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर बीमारी ढूंढ के दवाई लिखता है, लेकिन सही कारण क्या था कि चद्दर ओढ़ के वो सो रहे थे, कम्बल ओढ़ के सर तक सो रहे थे, जिसके कारण मस्तिष्क के अंदर वही सांस, जो सांस हम छोड़ रहे थे वही ले रहे थे, प्योर ऑक्सीजन, ऑक्सीजनेटेड जो ब्लड की सप्लाई है वो कम हुई, सर में भारीपन हुआ।
हम्म।
इसलिए ऐसे लोगों को 10-15 मिनट योगाभ्यास करना चाहिए और सर ढक के कभी भी, चाहे कितनी भी सर्दी हो, किसी को भी नहीं सोना चाहिए। अब वृद्धों की याददाश्त की बात हम कर रहे थे।
जी।
देखिए उनका, उनका उम्रगत परिवर्तन है, ये lack of concentration नहीं है, ये उम्रगत परिवर्तन है।
हम्म।
ऐसे समय उनको ये हम 40 ती, 30 वर्ष से ऊपर के हर व्यक्ति के लिए एक उपाय बता रहे हैं कि 200 ग्राम बादाम ले लें और 50 ग्राम बमूल की गोंद, बमूल की गोंद को देसी घी में भून लीजिए।
हम्म।
अब बादाम और गोंद को मिक्सी में पीस के पाउडर बना के रख लीजिए। दो चम्मच ये पाउडर एक गिलास दूध के साथ सुबह और शाम दोनों समय पीने से इतनी याददाश्त की कमी ही नहीं, शारीरिक कमजोरी भी दूर होती है, मांसपेशियां सशक्त होती हैं। और सबसे बड़ी बात नंदिनी जी ये है कि ये उपाय हमारी जीवनी शक्ति को बढ़ा के हमें दीर्घायु प्रदान करता है, शांत और गहरी नींद दिलाने में भी मदद करता।
तो कुल मिलाकर के ब्रेन को रिलैक्स करता है और उसके बाद फिर हमारी जो परेशानी है भूलने की, ये ये जो उपाय आपने बताया क्या ये बुजुर्गों के लिए ही है, क्या युवा नहीं इसे कर सकते हैं?
नहीं, बच्चों से लेके बूढ़े तक सभी लोग इस उपाय को कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। और वो जो एक्सरसाइज आपने बताई वो किसको आप सजेस्ट करेंगे?
एक्सरसाइज भी वृद्ध कर सकते हैं, लेकिन बूढ़े लोग आजकल, नंदिनी जी आपने बहुत अच्छी चीज पूछ दी, बूढ़े लोग आजकल क्या है, दो-दो घंटे योगाभ्यास करते रहते हैं, तो उसमें उतनी कैलोरी खर्च हो जाती है।
जी। हम्म।
फिर घर की बहू कहती है कि बाबूजी जरा ब्रेड ला दो, एक किलो चीनी ला दो, तो वो जाते तो हैं, शरीर सहयोग नहीं करता।
हाँ, सब्जी ला दीजिए। हाँ। हम्म, हम्म। हम्म।
मैं ऐसे लोगों को ये सलाह दूंगा कि वृद्धावस्था में किसी योगाचार्य से परामर्श लेके 15-20 मिनट यौगिक आसन और 5 से 10 मिनट प्राणायाम ध्यान का अभ्यास आपके लिए उचित है। आपको दो-दो घंटे करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको स्वस्थता के लिए, आरोग्यता के लिए योगाभ्यास करना है, कोई योग का शिक्षक नहीं बनना है, योगाचार्य नहीं बनना।
हम्म।
तो
अपनी ज़रूरत के मुताबिक, अपनी समस्या के मुताबिक सही योगासन ज़रूरी है, सही करना बहुत ज़रूरी है, ये बात।
सही सही योगासन, बहुत सही बात आपने कही कि अपनी समस्या, अपनी शारीरिक जरूरत के मुताबिक आसनों का चयन करें और उनका अभ्यास करें।
जी। हम्म, तो परेशानियां बहुत सारी होती हैं, लेकिन मैं चाहूँगी कि पहले उन अहम परेशानियों पर बात की जाए, उन अहम बीमारियों पर बात की जाए जिसके लिए मुझे लगता है सब चाहेंगे कि इस पर सवाल किया जाए। ज़्यादातर लोग उनसे पीड़ित हैं। गठिया एक ऐसी परेशानी आज के दौर की है जो घर घर में मुझे लगता है इसका पेशेंट है। पहले तो सिर्फ उम्र दराज होने के बाद ये परेशानी आती थी, लेकिन अब तो तीस की उम्र के लोग भी, यहाँ तक कि उससे भी कम उम्र के लोग जॉइंट पेन, घुटनों में समस्या, इससे परेशान रहते हैं। आप क्या कहेंगे, कैसे इसको जाने कि हम गठिया की ओर हैं, जॉइंट प्रॉब्लम हम बढ़ रही है हम में, कैसे पहचानेंगे और फिर वही घरेलू उपाय बताएं।
देखिए नंदिनी जी, अगर हम उठते बैठते समय हमारे जोड़ों से कट कट की चट चट की आवाज़ आती है, तो ये साइनोवियल फ्लूइड की कमी का एक कारण हो सकता है और इस बीमारी को ऑस्टियोआर्थराइटिस कहते हैं।
हम्म। जी।
अगर हमें बुखार आके जोड़ सूज जाते हैं, उंगलियां टेढ़ी होने लगती हैं, तो इस बीमारी को रिमेटाइड अर्थराइटिस कहते हैं।
जी।
ये इम्यूनिटी रिलेटेड एक दिक्कत है।
हम्म।
और तीसरी हमारे आहार से जुड़ी हुई दिक्कत है जिसको गठिया बोलते हैं, गाउट बोलते हैं। इसमें यूरिक एसिड बढ़ जाता है, यूरिक एसिड आठ, नौ, दस हो जाता है। उस स्थिति में क्या होता है, पैर के अंगूठे या हाथ का अंगूठा लाल और पेनफुल हो जाता है, चलने फिरने में दिक्कत होती है।
जी।
तो गाउट गठिया को तो हम अपने बादी भोजन से, बादी भोजन उड़द की दाल है, चने की दाल है, कद्दू, बैगन, भिंडी, इन चीज़ों का सेवन कम करके नियंत्रित कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
आहार में नियंत्रण करके इसको पूरी तरह ठीक कर सकते हैं। इसके लिए कोई औषधि उपचार की आवश्यकता नहीं होती है।
हम्म।
लेकिन ऑस्टियोआर्थराइटिस के लिए एक घरेलू नुस्खा, और उनके लिए भी नंदिनी जी जिनको ऐसे जोड़ों में दर्द नहीं है लेकिन पैर दबवाने की बहुत इच्छा होती है, मांसपेशियों में दर्द है, थकान बहुत लगती, हाँ, ऑफिस से आए तो चाय ऐसे पीते हैं बिल्कुल पस्त होके, हाँ बहुत थक गए।
जी। हम्म हम्म। <laughs> जी। हाँ, तो कुछ तो महसूस होता है जो वो चाहते हैं कि उनको पैरों को दबाया जाए। हाँ। थक कर के बिल्कुल पस्त, बहुत मेहनत कर ली। <laughs> जी।
ऐसे लोग एक उपाय करें, हम बार बार इसके पहले भी नंदिनी जी मैंने ये उपाय बताया है, एक बार फिर रिपीट कर रहा हूं कि आप अलसी को तवे पे भून लीजिए।
जी।
जितनी अलसी है, जैसे 100 ग्राम अलसी को भून लिया तो इसमें 50 ग्राम आमलकी रसायन, आमलकी रसायन आंवले का ही चूर्ण होता है जो आयुर्वेदिक दवा की दुकान पे पिसा पिसाया मिलता है डिब्बे में पैक, तो 50 ग्राम वो, और इसके साथ अगर आप बमूल का गोंद मिला लें तो बहुत अच्छा हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
चार चीजें अगर मिला लें तो ये सबके लिए हो जाएगा।
जी।
सबसे पहले अलसी का 100 ग्राम अलसी, 50 ग्राम आमलकी पाउडर और 100 ग्राम अश्वगंधा का चूर्ण। अश्वगंधा का चूर्ण ये भी बाजार से बना बनाया खरीद लेने में ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि घर में कूट पीसने में बहुत मेहनत होती।
दिक्कत होती है। जी।
और 50 ग्राम बमूल का गोंद घी में भून के, इन सब चारों चीज़ों को मिला के नियमित रूप से एक एक चम्मच सुबह शाम युवा से लेके वृद्ध तक अगर सेवन करता रहेगा तो ना डायबिटीज होगी, ना हार्ट की बीमारी होगी और ना ही जिस उद्देश्य के लिए नंदिनी जी ने पूछा था कि घुटने और जोड़ों में दर्द के लिए, ये तो दूर दूर तक होगा ही नहीं।
हम्म।
चुस्त दुरुस्त और युवा बने रहेंगे। वृद्धावस्था में भी युवा जैसी चुस्ती फुर्ती लाने वाला ये एक घरेलू टॉनिक है।
हम्म, तो हर उम्र का लोग इसको, जो भी अर्थराइटिस से परेशान है वो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। गाउट के लिए हालांकि आपने कहा कि परहेज ही बेहतर बचाव है गाउट के लिए, लेकिन ये जो उपाय बताया है घरेलू है, पहले भी बता चुके हैं, लेकिन आज जैसे कि बात हो रही है जो भी समस्याएं हमारी उसको कैसे शुरुआत में ही हम जान लें और उसका घरेलू निदान कैसे करें। देखिए, युवाओं की बात मैं फिर से करना चाहूँगी आपसे। आज के समय में लोगों को सब कुछ चाहिए, पूरी सफलता चाहते हैं, लेकिन मेहनत करने से डरते हैं, धीरे-धीरे आलस उनमें आता है, कमज़ोरी महसूस करते हैं और ये कमज़ोरी सिर्फ युवाओं में ही नहीं, बुजुर्गों में भी होती है। बुजुर्गों में होना सामान्य है, हालांकि उन्हें उनमें भी नहीं चाहिए, लेकिन युवाओं में भी होती है। आप जब भी मैं सवाल कर रही हूँ आप दोनों के लिए मुझे जवाब बता देते हैं। कमज़ोरी के लिए आप क्या कहेंगे? कमज़ोरी महसूस होती है, काम बहुत करना चाहते हैं लेकिन शरीर साथ नहीं देता है, ऐसे में क्या कहेंगे?
देखिए, युवा लोग विशेषकर पुरुष, तुलसी के पत्ते, तुलसी के बीज बाजार में मिलते हैं।
हम्म। जी।
तुलसी के बीज 100 ग्राम साफ करके रख लीजिए और बरगद के पेड़ के नीचे उसके बरगद के फल बिखरे रहते हैं।
हम्म। जी।
200 ग्राम साफ सुथरे बरगद के फल, इन दोनों को पीस के बना के रख लीजिए। एक एक चम्मच ये पाउडर सुबह शाम दूध के साथ सेवन करने से शारीरिक शक्ति बढ़ती है, सामर्थ्य बढ़ती है और जो कमजोरी फील होती है वो नहीं होगी।
हम्म। हम्म। तो ये जो उपाय आपने बताया है ये दोनों के लिए है, चाहे वो युवा हो चाहे बुजुर्ग हो, क्योंकि बुजुर्गों का कमजोरी महसूस करना एक उम्र वजह बनती है।
बुजुर्ग भी ले सकते हैं, लेकिन ये उपाय युवा लोगों के लिए बहुत लाभकारी है।
जी।
बुजुर्गों के लिए जो पहला हमने बताया वो ज़्यादा हितकारी है।
जी। हम्म। lack of concentration भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है, आपने इस पर भी जिक्र किया और बहुत बार इसको लेकर के आप कुछ बताएंगे, बच्चों से लेकर के बड़ों तक के लिए, सबके लिए कोई घरेलू नुस्खा?
देखिए, अगर पढ़ने वाले बच्चे हैं या दिमाग का काम करने वाले लोग हैं, मैं उन लोगों को भी यहाँ निवेदन पूर्ण कहना चाहता हूँ जो बहुत होशियार बच्चे हैं, लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में वो अपनी नॉलेज को स्कोर में, नंबर में नहीं कन्वर्ट कर पाते, बड़ा डिसअपॉइंटेड होते हैं, वो दूसरों से ज़्यादा होशियार हैं।
हम्म, हम्म। जी। हम्म।
ऐसे बच्चों के लिए देखिए, उनकी बुद्धि तो तेज है, विवेक गड़बड़ा जाता है कि हमें किस ढंग से कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है।
जी। हाँ।
किसी होता क्या, बुद्धिमान आदमी एक क्वेश्चन में उलझ गया, सात मिनट खर्च कर दिए, अब उसको आगे चौदह क्वेश्चन आते थे वो छूट गए।
जी जी जी।
विवेक नहीं, वो बुद्धि से काम करता है, बुद्धि में उसका कोई जोड़ नहीं।
हम्म।
एक औषधि होती है आयुर्वेदिक जिसका नाम होता है स्वर्ण ज्ञानवटी।
जी।
ये थोड़ी सी महँगी औषधि होती है नंदिनी जी, शास्त्रोक्त दवा है, हर आयुर्वेदिक दुकान पर मिलती है। एक एक गोली सुबह शाम दूध के साथ सेवन करने से ये समस्या ठीक होती है। उनके लिए है जो खूब होशियार। अच्छा, लोग करते क्या है, ब्रह्मी बटी खाने लगते हैं नंदिनी जी।
हम्म जी जी।
ब्रह्मी बटी और उनके लिए है जो मोटी बुद्धि के हैं, जिनका, जिनको पानी मांगो तो दूध लाते हैं।
जी।
जैसे हम लोग बैठे हैं, हमने कहा पानी दे दो, बोले काय के लिए चाहिए?
हाँ हाँ।
अरे इस समय बैठे हैं कि पीने का ही है पानी, वो काय के लिए, अरे नहाने के लिए यहाँ थोड़ी चाहिए।
पीने के लिए कॉमन सेंस जी हाँ। हाँ हाँ। <laughs> इस तरह के लोग जी।
इस तरह की मोटी बुद्धि के लोग, इस तरह का अगर परिवार में कोई सदस्य जवाब देता है तब उसके लिए ब्रह्मी वटी उचित होती है। लेकिन लोग क्या हैं, कंपटीशन में नहीं हुआ ब्रह्मी वटी खा रहे हैं, उसके दिमाग में कोई गड़बड़ी थी नहीं, दिमाग तेज था, दिमाग दूसरों से बेहतर है, लेकिन उसको और बढ़ाने का उपाय कर रहे हैं,
हाँ। हम्म हम्म। तो वो उनको फायदा नहीं करेगा।
उसका लाभ ही नहीं होता।
जी जी।
महीने दो महीने बाद वो छोड़ देते, क्योंकि दिमाग तो, अब जैसे मैं, मैं सफ़ेद कपड़े पहने हूँ, अब सफ़ेद कपड़ों को साफ करने के लिए एक बार साबुन से साफ हो गया, बोले ये और साफ की जरूरत, अरे जब साफ हो गया तो फिर क्या।
जी।
जब हमारे पास सेचुरेशन है, हमारी बुद्धि में कोई गड़बड़ी नहीं, और यही कारण है कि लोग उसका लाभ नहीं ले पाते। उन्हें स्वर्ण ज्ञानवटी की जरूरत है जो विवेक को जागृत करे।
हम्म तो परेशानी को समझें, परेशानियों के फर्क को समझें, तभी सही दवा ले पाएँगे और तभी फायदा होगा। अगला सवाल आपसे मेरा ये है कि आजकल घर घर में डायबिटीज़ के पेशेंट्स पाए जाते हैं, बहुत आम हो गई है ये बीमारी, जबकि बहुत खतरनाक है, होनी नहीं चाहिए, वो अलग मुद्दा है, लेकिन इससे होने वाली कमजोरी पर आप क्या बताएँगे, इसका कोई घरेलू नुस्खा?
नंदिनी जी, बहुत बड़ी बात आपने पूछी और बहुत अच्छी बात पूछी। आज समाज में बड़ी संख्या में डायबिटीज के मरीज हैं। मैं उनको सलाह दूँगा कि गेहूँ का भूसा एक मुट्ठी, एक मुट्ठी गेहूँ के भूसे को रात में पानी में भिगो दीजिए, सवेरे इसको उबाल के खाली पेट पी लीजिए।
जी। हम्म।
ये डायबिटीज के कारण होने वाले साइड इफेक्ट को रोकता है। आँख, हार्ट, किडनी, लीवर, इनको डायबिटीज के मरीजों के ये अंग जल्दी बीमार होते हैं, जल्दी इनका समस्याएँ होती है, उनको रोक लगाता है। और सबसे बड़ी बात है, डायबिटीज के मरीज को सशक्त बनाए रखता है, उसको कमज़ोर नहीं होने देता है। इसके अलावा बेलपत्री का रस, पाँच सात बेलपत्री को मिक्सी में पीस के आधा कप मात्रा में नियमित रूप से सुबह शाम सेवन करने से डायबिटीज पूरी तरह नियंत्रण में आ जाती है। डायबिटीज का, डायबिटीज मेलाइटस का ये बेस्ट मैनेजमेंट है।
जी। हम्म, तो बहुत सारी बातें की, बहुत सारी चर्चाएं हुई और देखिए उद्देश्य यही है कि हम अपने स्वास्थ्य को लेकर के जागरूक रहें, लेकिन जागरूक होने से भी ज़्यादा ज़रूरी है कि सही जानकारी हमारे पास हो। और इसमें आपने जैसा कि सहयोग दिया, बातचीत में बहुत सारी बातें खुल करके सामने आई, बहुत सारे भ्रम दूर हुए। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब इतनी बहुमूल्य जानकारियां देने के लिए। तो इसी के साथ आज के एपिसोड में इतना ही। अगले शनिवार फिर हाजिर हो जाएंगे नए विषय के साथ। तब तक के लिए रखिए अपना ख्याल। नमस्कार।
ही मनोरंजन मात्र एक।